नमस्कार, मैं शिवम प्रेरणा, आप देख रहे हैं ek news24. बिहार के मुखिया नीतीश कुमार काफी लंबे समय से विपक्षी एकजुटता की मुहिम में जुटे हुए थे और बता दें कि ये जो बैठक है 12 जून को होने वाली थी, जिसके बाद बैठक को टाल दिया गया। वजह यह दी गई कि तमाम दलों के जो मुख्य नेता हैं उनके तरफ से सहमति नहीं मिलने की वजह से इस मीटिंग की डेट बढ़ाई गई, इस बैठक की डेट बढ़ाई गई। अब ये जो बैठक का डेट है वो 23 जून को तय किया गया। अब इसी कड़ी में एक बड़ी खबर निकलकर सामने आ गई है कि अब कांग्रेस की तरफ से सहमति मिल गई है, यानी कि राहुल गांधी और कांग्रेस के अध्यक्ष mallikarjunkharge जो है इस मीटिंग में शामिल होने वाले हैं। यानी कि विपक्षी एकजुटता की जो ये बैठक होने वाली है उसमें कांग्रेस के तमाम बड़े नेता जो है वो मौजूद रहेंगे। और बता दें कि उनकी मौजूदगी होगी पटना के सदाकत आश्रम में। 23 जून को राहुल गांधी समेत mallikarjunkharge Patna पहुंचने वाले हैं और पटना के सदाकत आश्रम में तमाम नेताओं से मुलाकात करेंगे। तो चलिए एक बार खबर को विस्तार से देखते हैं कि अब जब राहुल गांधी के आने की बात हो ही गई है तो इस पूरे मसले पर क्या कुछ कहना है कांग्रेस का और किस तरीके से उनकी सहमति पर बात की जा रही है। 23 जून को पटना में होने वाली विपक्षी दलों की बैठक में राहुल गांधी और कांग्रेस के अध्यक्ष mallikarjunkharge शामिल होने वाले हैं। और बता दें कि इस पर संशय बरकरार था जो कि अब खत्म हो गया है। बिहार कांग्रेस ने ऐलान कर दिया है कि राहुल गांधी और mallikarjunkharge 23 जून को होने वाली बैठक में शामिल होने के लिए पटना आएंगे। 23 जून को राहुल और खड़गे पटना पहुंचेंगे और सबसे पहले सदाकत आश्रम जाकर कार्यकर्ताओं से और तमाम नेताओं से मुलाकात करेंगे। दरअसल इससे पहले 12 जून को विपक्षी दलों की बैठक आयोजित की गई थी, लेकिन उस बैठक में कांग्रेस के शीर्ष नेता शामिल नहीं हो पा रहे थे। कांग्रेस की तरफ से कहा गया था कि राहुल गांधी के विदेश दौरे पे होने के कारण वो बैठक में शामिल नहीं हो सकेंगे। वहीं कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष mallikarjunkharge के भी नहीं शामिल होने की बात कही गई थी, जिसके बाद 12 जून की बैठक को, मीटिंग को स्थगित कर दिया गया था। खुद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा था कि कांग्रेस के शीर्ष नेता बैठक में शामिल नहीं हो रहे हैं, जिसके कारण से बैठक को स्थगित करना पड़ा है। उन्होंने कहा था कि सभी विपक्षी दलों के बड़े नेता को बैठक में शामिल होना है। अगर दलों के शीर्ष नेता बैठक में शामिल नहीं होते हैं तो बैठक का कोई मतलब नहीं बनता है। उन्होंने कहा था कि कांग्रेस को कह दिया गया है कि बैठक की तिथि तय करके बता दें, जिसके बाद विपक्षी दलों की बैठक के लिए 23 जून की तारीख तय की गई है। राहुल गांधी और राष्ट्रीय अध्यक्ष खड़गे के पटना आगमन को लेकर बिहार कांग्रेस ने अपनी तैयारियां शुरू कर दी है। बिहार कांग्रेस अध्यक्ष अखिलेश प्रसाद सिंह ने कहा है कि 23 जून की विपक्षी एकजुटता की बैठक में राहुल गांधी शामिल होंगे। Rahul Gandhi के साथ कांग्रेस के अध्यक्ष mallikarjunkharge और वेणुगोपाल भी Patna पहुंचेंगे। उन्होंने बताया कि Rahul Gandhi भारत जोड़ो यात्रा के बाद पहली बार बिहार आ रहे हैं। 23 जून की सुबह Patna पहुंचने पर Rahul Gandhi और खड़गे सदाकत आश्रम में जाएंगे। 10 बजे सदाकत आश्रम में बिहार कांग्रेस के नेताओं से मुलाकात करेंगे। इसके बाद 11:30 बजे विपक्षी दलों की बैठक में शामिल होंगे। तो जिस तरीके से आपने सुना कि अब कांग्रेस की सहमति मिल गई है, यानी कि विपक्षी एकजुटता जो होने वाली है बिहार में, बिहार के Patna में 23 जून को जो विपक्षी एकता होने की बात चल रही थी उसमें अब कांग्रेस की सहमति मिल गई है। इस पर हालांकि विपक्षी दल के तमाम नेता जो हैं लगातार हमलावर बने हुए थे, लेकिन इसी कड़ी में ये जो कंफर्मेशन है कांग्रेस की तरफ से दे दिया गया है कि वो सदाकत आश्रम Patna पहुंचने वाले हैं आगामी 23 जून को, यानी कि विपक्षी एकता की बैठक में वो शामिल होंगे। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही। और भी ऐसे ही तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए हमारा चैनल ek news24। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। हमारे वीडियोज पसंद आते हैं तो शेयर जरूर कीजिए। धन्यवाद।